पहले तो मैं शायर था, आशिक बनाया आपने ये कैसा नसा चड़ाया आपने, जब से देखा है आपको मेरी जान बस यही गुनगुनाता रहता हूँ कि जब से देखा है आपको मेरी जान बस यही गुनगुनाता रहता हूँ पहले तो मैं शायर था, आशिक बनाया आपने बहुत है शुक्तिया यह गहराई वाला है भाई समझ येगा पहले मैं बता दूं बिलाप सब्सक्राइब अगलता है मातम और ताप का मतलब होता है कि मेरे घर में यह क्या हुगता ना भाई एक वार में आपिस पर बैटा था तो एक श्रगरहत होता है किसने देखा उस पर अर्थी जाती है तो नि ये बिलाब कैसा है, हांडी में ये आग का ताप कैसा है, ये क्या देख रहा हूँ मैं मेरा जनाजा, और सब के मूँ पे राम नाम का जाप कैसा है, मा तो रो रही है मेरी बिलग बिलग कर, क्या पापा रो रो रही है मेरी बिलग बिलग कर, समझ नहीं आरा मेरा ये सांथ बाप कैसा है, और मैंने तो उम्र भर तेरी पूजा की मेरे मालिक, फिर भरी जवानी में ये मौत का सराप कैसा है, मौत का सराप कैसा है कि एक और देखें है भाई, उसको सुनाने के बाद फिर जगा लूँगा, मौपबत खुदा से कम नहीं होती दिल कितनी भी बार तूटे पर मौपबत खतम नहीं होती दिल कितनी भी बार तूटे पर मौपबत खतम नहीं होती लड़कियां कहती हैं तुम बाते अच्छी करते हो जै पर ऐसी करते हो जिसमें सरम नहीं होती लड़किया कहती है तुम बाते अच्छी करते हो जै पर ऐसी करते हो जिसमें सरम नहीं होती और पी-पी कर नसे में चूर हो गया हूं दीपक भाई और रोयाता किसी के जाने पर पहली दफाम है कि रोयाता किसी के जाने पर पहली दफाम है अब कोई जाता है तो आंके नम नहीं होती और बहुत बहुत शुक्रिया एक सभी शायरों के लिए कि देखिएगा कि इन पलकों से आंके नम छुपा लेते हैं इन पलकों से आंके नम हम साय रहे हसकर गम छुपा लेते हैं बहुत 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 शूक्त